पाननपुर गाउं के एक छोटे से कस्बे में लोहार करोडी मल अपने नौकर बांडिया के साथ रहता था और वहां लोहे की कारीगरी का काम किया करता था बांडिया करोडी मल की शादी में दहेज में आया हुआ लड़का था जिसे कुछ नहीं आता था इसलिए करोडी मल ने उसे अपने लोहार वाला काम सिखा दिया दोनों दिन रात मेहनत करते और गाउं के लोगों के लिए लोहे के बर्तन, बाल्टियां और कई सारे सामान उन्हें बना कर दिया करते थे जैसे तैसे उनका गुजारा हो रहा था अरे बंद्या देख, आंधी आ रही है, जल्दी से कपड़े और सारे किम्ची समान घर के अंदर रख ले मैंने कपड़े पहले से अंदर रख दिये हैं, बस कुछ समान है उन्हें मैं लेकर जा रहा हूँ जूर की आंधी आ रही थी, तब करोडी मल की नसर उपर आस्मान में पड़ी, उसने देखा आस्मान से बहुत तेजी से जमीन की तरफ रोश्नी आ रही है बागो, ये आस्मान से नचाने क्या गिर रहा है, लगता है प्रले आने वाली है, भाग बंद्या, भाग करोडी मल और बांडिया अपने घर से भाग कर थोड़ी दूर गए ही थे, कि उनके खेत में एक बड़ा सा चांड का तुकड़ा गिरा जैसे ही आन्धी बंद्ध हुई, दोनोंने आसपास जाकर देखा यहाँ पर तो बहुत बड़ा गड़ा नजर आ रहा है बस, लगता है बर्फ बिगल गई, चल थोड़ा करीब चल कर देखते है गड़े के अंदर से तो बहुत तेज रोशनी आ रही है, ये देखिए जा, गड़े में कूद कर देख क्या हुआ है सेट करोडी मल अंदर गड़े में जाकर देखता है अंदर गड़े में दबे उसे चान के छोटे-छोटे टुकडे मिलते हैं उस टुकडे में इतनी रोशनी थी कि रात के समय में भी बिना लाइट के भी दूर-दूर तक उजाला दिख रहा था जैसे ही करोडी मल गड़े से उपर आया उसके हाथ में चान के टुकडे और उसकी रोशनी देखकर बांडिया वहां से डर कर भाग गया रुख जा, क्यों डर रहा है? भाग बाद, इससे कुछ नहीं होता करोडी मल की बात सुनकर बांडिया रुख गया और उनके पास चला गया मालिक, ये तो किसी चमतकार से कम नहीं है आप इसका करेंगे क्या लेकिन? मैं तो कहता हूँ कि इसे हम किसी महापुरुष के हाथ में दे देते हैं हमें इससे क्या? बागल हो गय हो क्या? मैं इसका क्या करूंगा? तुम देखते जाओ बस इस चांद के टुक्डे के सिक्के बना कर मैं बेचूंगा चांद के सिक्के? इससे बला क्या होगा? जैसे भी बला हो लेकिन ये बात बस तुम किसी से कहना मर करोडी मल उस रात सो नहीं पाता है और सुबा होते ही चांद के टुकडे को तराश तराश कर सौ से भी जादा चांद के सिक्के बना देता है इतने सारे सिक्कों का आप करेंगे क्या? पूरी रात आप सोए नहीं और अब आपने उस चांद के टुकड़े के सिक्के बना दिये इससे इतनी जमक आ रही है कि इस सिक्के से मैं पूरी दुनिया को अपने कद्मों में जुका सकता हूँ सारे बाजार और सारे शहर में ये खबर फैल जाती है कि करोडी मल के पास चांद के सिक्के हैं लोगों की भीड उनके घर के बाहर लग जाती है और लोग उसे परिशान करना शुरू कर देते हैं अगर तुम मुझे चांद का एक सिक्का दोगे तो तुमें मैं एक लाग रुपे दूँगा उससे तुम बहुत कुछ कर सकते हो मैं पूरे दो लाग लेकिन सिक्का मुझे देना होगा मैं तुम दोनों को दे दूँगा लेकिन एक सिक्के की कीमत एक लाग होगी करोडी मल सौ सिक्कों में से दस सिक्के बेच कर गाउं का सबसे अमीर आदमी बन जाता है और शहर में बहुत बड़ा मकान ले लेता है बांडिया भी अब अच्छे कपड़े और अच्छी पगार पर उसके पास काम करने लगता है यह होती है जिन्दगी जब तक मैं लोहार था तब तक एक कुटा भी हमारे घर नहीं आता था लेकिन अब देखो जारो तरफ नहों कर्चा कर लेकिन मालेक आपने ये नहीं सोचा कि हमारी जो पिछली जिन्दगी थी वो बहुत अच्छी थी और अब दो वक्त की रोटी भी हम सुकून से नहीं खा पाते जब भी मुल खोलता है तो ऐसे ही अशुब बाते करता है कुछ पैसे वो अपने नौकर बांडिया को देता है और अयाशी से अपना जीवन बिताने लगता है ये लो अपने सिक्के ये कोई चांद का टुकडा नहीं है ये एक मामूली अंतरिक्ष का पत्थर है जो कुछ दिनों तक चमकेगा बस उसके बाद ये आम पत्थर हो जाएगा तुरंद वो अपनी तिजोरी की तरफ भागते हुए गया और वहाँ जाकर देखा तो सारे सिक्कों की चमक चली गई थी अब वो बस एक पत्थर थे ए भगवान ये क्या हो गया? ये कैसा अनर्थ हो गया मेरे साथ? मालिक, मेरे ख्याल से अब यहाँ से हमें भाग जाना चाहिए जैसे जैसे लोगों को ये बात पता चली की हमारे घर आकर वो तमाशा करेंगे लेकिन मेरे पैसे? वरना मैं सबसे कह दूँगी तुम्हारे सिक्कों के बारे में सबको बता दूँगी मैं इन्हें जल्दी से जाकर इनके सिक्कों के पैसे दे दे करोडी मल और बांडिया दोनों ही वहाँ से अपने कपड़े कीमती सामान लेकर भागने ही वाले थे कि वहाँ वो सब आ गए जनको करोडी मलने सिक्के बेचे थे देखते ही देखते पूरे शहर में करोडी मल और बांडिया के नकली चांद के सिक्के बेचने की खबर फैल जाती है जिन जिन लोगोंने सिक्के खरीदे थे उन्हें करोडी मलने अपना आलिशान घर बेच कर पैसे वापस किये कई लोगों के पैसे फिर भी बच गए थे तब मालेक याद है आपने मुझे कुछ पैसे दिये थे मैंने तब सोचा था कि इन्हें सही समय पर इस्तिमाल करूँगा और अब वो समय आ गया है अगर मैंने पैसे नहीं दिये तो ये मेरे कपड़े तक उतार लेंगे हमारा घर हमारे जमीने सब चली गई इसलिए मैं कह रहा हूँ मेरे पास पूरे दस लाग रुपए है दस चांद के सिकों के पैसे आपने मेरे पास संभालने के लिए दिये थे ये लीजिए और अपना सारा कर्जा चुका दीजिए बांडिया से पैसे लेकर करोडी मल सारे कर्ज चुका देता है और अपने गाउ में फिर से लोहार का काम शुरू कर देता है याद है बंद्या तुमने कहा था दो वक्त का खाना हम सुकून से नहीं खा पा रहे ये देखो अब सब पहले जैसा हो गया मैं तो पहले से जानता था जब तक हमारे पास चांद के सिक्के थे हम परिशान ही थे हमने मेहनत बिलकुल भी नहीं की और ऐशो आराम के जिन्दगी मिल गई एक इसी तरह करोडी मल अपने गाउं आ गया और मेहनत करके लोहार का काम फिर से करने लगा और अपने नौकर बांडिया के साथ जिन्दगी बिताने लगा